तो हम लोग ग्राउंड जीरो पर हैं, जहां मुंबई हावड़ा मेल जो है वहां दुर्घटनाग्रस्त हुई है और आप मेरे पीछे देख रहे हैं टोटल 18 से 19 बोगी जो है आपको डिरेल हुई है और सबसे ज़्यादा तो खतरनाक कंडीशन है। आप देखेंगे ये जो एसी बोगी आपका दिख रहा है और इसके साथ पेंटी कार और जनरल आपकी ये जो पांच बोगियां हैं सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा है कि जो जिस रेलवे लाइन से उछल कर कहाँ तक यहाँ तक आपको एकदम पहुँच गई है, तो ये सबसे ज़्यादा दुर्घटनाग्रस्त है। सारी यात्रियों को यहाँ से अभी निकाल लिया गया है और यहाँ रेलवे के तमाम जो है जीएम से लेकर डीआरएम तक तमाम अधिकारी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। रेल मिनिस्टर की भी आने की बात है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल रेलवे सुरक्षा को लेकर हो रहा है कि इतनी ट्रेनें दुर्घटना जो ग्रस्त हो रही हैं। आपको पता है कि इसके उधर जो है मालगाड़ी डील पहले हुई थी और इसके बाद दूसरे रेलवे लाइन आप इधर से आपकी जो है ये ट्रेन जा रही थी और वो ब्रेक लगाते लगाते स्पीड कम करते करते भी ये हादसा हुआ है। इसके बाद अगर आप जान जाइए कि अगर ये पूरी स्पीड में होती तो क्या स्थिति होता, लेकिन इसके बाद भी 18 से 19 बोगियों का डिरेल होना, रेलवे तमाम कहेगी कोई भी हादसा कैजुअलिटी एक तरीके से दुर्घटना हुई, लेकिन आप ये बोगियों की दशा बता रही है कि जिस तरीके से कांच तोड़कर निकाला गया है। पेंटी कार की स्थिति देखिए, जनरल बोगी के देखिए कि वो कितना दूर पटरी से आकर यहाँ पर गिरा हुआ है, वो जो है उससे पता चल रहा है कि कितनी जो है एक तरह से भयानक बड़ा हादसा जो है ये हुआ है। और, और जो है यहाँ से तमाम यात्रियों को अभी निकाल लिया गया है, इसलिए हम लोग बहुत यात्रियों से बातचीत नहीं कर पाए, इसलिए कि उनको बस से दूसरे जगहों पर शिफ्ट कर दिया गया है। लेकिन सवाल लगातार लोग यही पूछ रहे हैं कि जो आम आदमी है, अगर रेलवे के अगर सुरक्षा की गारंटी अगर किसकी है, यात्रियों की सुरक्षा का सवाल सबसे बड़ा सवाल है। इसलिए कि इस देश में पिछले आप जुलाई में आपको पता है कि कोरोमंडल एक्सप्रेस दुर्घटना हुई थी, यहीं यहाँ से 100 किलोमीटर दूर आपको उड़ीसा में हुआ था, और फिर इस तरीके के आए दिन जो है दुर्घटना हो रही है कि एक, एक ही जो है रेलवे पटरी पर आमने सामने की भी टक्कर हो रही हैं, कभी सिग्नल फेलियर के वजह से, कभी कुछ वजह से। तो आखिर जो कोच सिस्टम है वो कब तक पूरे भारत में ये लगेगा? और आज जो है रेलवे सुरक्षा को लेकर उतनी सजगता क्यों नहीं है? पहले एक एक्सीडेंट होता था तो पूरी सरकार हिल जाती थी, लेकिन आज ऐसा हो गया है कि होने के बावजूद भी किसी के कान पर जू नहीं रेंगता। तब तक आने वाले महीने या 10-15 दिन में कोई नया हादसा हो जाता है।